बिहार में मौनसुन पूरे तरीके से एक्टीब है हाला कि अभी भी पूरे राज्य में 27 प्रतिशत और 223 mm तक कम बारिश हुई है मौसम विभाग के अनुस्तार बुद्धवार 6 सितंबर तक 820.9 mm बारिश होनी थी लेकिन अब तक 597 mm ही बारिश हुई है वही मौसम विभाग ने आज प्रदेश के 20 जीलों में आकाशिय, बिजली और बारिश को लेकर संभावनाय जताई है इसमें पटना गया भागलपूर, रोहतास, नवादा, जमुई, बांका, मुंगेर समेत 20 जीले शामिन है आज दक्षुन बिहार की तुल्ला में उत्तर बिहार में अधिक बारिश होने की भी संभावना जताई गई है मासमिभाग की अनुसार मौंसुन, द्रोनी रेखा, बीकानेर, गुणा, राइपूर, मंडला, कलिंगा, पटनम से होकर दक्षिन पूर्भी की ओर मध्य बंगाल की खाड़ी तक प्रभावी है इसके कारण अगले कुछ दिनों तक बिहार में मौंसुन की गतिवीदिया बनी रहेगी बुद्धवार को प्रदेश के कई जीलों में बारिश हुई, इसके कारण अधिकतर जीलों के तापमान में भी गिरावट देखने को मिली मौसम इभाग ने लोगों को सतरक और सावधान रहने की अपिल की है साथ ही बारिश के दौरान पेड़ के नीचे न चीपे विजली की पोल से दूर रहें किसान अपने खेतों में न जाए और मौसम सामानने होने का इंतजार करें मौसम विभाग के अनुसार आज पूरे दिन पटना में बादल चाये रहेंगे इसके साथ ही बारिश मेग गरजन और वजरपात की भी संभावना मौसम विभाग ने जताई है वहीं बुद्धवार को पटना में हलकी बुंदा बांदी हुई हाला कि बारिश से लोगों को उमसभरी गर्मी से रहात मिली वहीं अधिक्तम तापमान में भी 1.9 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी दर्ज की गई है पटना का अधिक्तम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया पिछले 24 घंटे के दरान बजरपात से सारन जीले में तीन लोगों की मौत होने पर सियम नितिश कुमार ने गहरी सनवेदना व्यक्त की है सियम ने मृतक के परिजनों को 4-4 लाक रुपे मौजा देने का एलान किया है सियम ने लोगों से अपील की है कि लोग खराब मौसम में पूरी सतरकता बरते खराब मौसम होने पर वजरपात से बचाओ के लिए आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा समय समय पर जारी किये गए सुझाओ का पालन करे खराब मौसम हो तो घर में रहे और सुरक्षित रहे एक बार फिर से बता दू कि बिहार में मौनसुन पूरे तरीके से एक्टिब है हाला कि अभी भी पूरे राच्यों में 27 प्रतिशत और 223 मम तक कम बारिश हुई है वहीं मौसम विभाग ने आज प्रदेश के 20 जीलों में आकाशिय बिजली और बारिश को ले करके संभावनाय जताई है इसमें पटना, गया, भागलपूर, रोहतास, नवादा, जमुई, बांका, मुंगे, समेत 20 जीले शामिल है आज दक्षिन बिहार की तुल्ला में उत्तर बिहार में अधिक बारिशोने की भी संभावना जताई गई है मौसम इभाग की अनुसार मौनसुन द्रोनी रेखा, बीकाने, गुना, रायपूर, मंडला, कलिंगा, पटनम से होकर दक्षिन पूर्ब की ओर मध्य बंगाल की खाड़ी तक प्रभावी है इसके कारण अगले कुछ दिनों तक बिहार में मौनसुन की गतिवीधिया बनी रहेगी बुद्धवार को प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई, इसके कारण अधिकतर जिलों के तापमान में भी गिरावट देखने को मिली राज्य में सबसे अधिक तापमान सीता मडी में 37.4 डिगरी सेल्सियस दर्ज किया गया सबसे कम तापमान बांका में 29.8 डिगरी सेल्सियस रहा वहीं अररिया कटिहार भागलपूर बांकार जमुई समेत अन्य जीलों के अधिक्तम तापमान में 102 डिग्री सेल्सियस तकर गिरावट दर्च की गई राज्य का असत तापमान 32-34 डिग्री सेल्सियस रहा